नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसमें हम कुछ ऐसी चीज़ें समझते हैं, सीखते हैं जो हमको सोचने में हेल्प करती है, रिस्क अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह समझने में हेल्प करती है। आज का टॉपिक पढ़ने से पहले मैं आपको दो लोगों के बारे में बताना चाहता हूँ और मैं ये भी आपको कॉन्फिडेंस देना चाहता हूँ कि आप भी वैसे हो सकते हैं। उसमें से एक तो बहुत बड़ा प्रोडिजी था, जीनियस था, लेकिन दूसरा बहुत पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन सक्सेसफुल बहुत हो गया। एक था Thomas Edison, Thomas Alva Edison. जानते हैं सब लोग किस लिए फेमस था वो आदमी? उन्होंने बल्ब की डिस्कवरी की थी। और दूसरा स्टीव जॉब्स। स्टीव जॉब्स को सब जानते हैं, यहाँ पर आप भी जानते हैं स्टीव जॉब्स, एप्पल कंपनी का को फाउंडर। दो लोग थे, एक स्टीव वॉजनिक जो टेक को फाउंडर था, उसका सारा टेक्नोलॉजी का काम उसने किया था, और स्टीव जॉब्स जो थे वो थे
सीईओ।
सीईओ को फाउंडर थे वो भी, और वो मार्केटिंग और प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग के ऊपर काम करते थे। और कहा जाता है इस पिछले सदी के one of the most successful businessman जो अलग अलग टाइप के बिजनेसेस खड़े किए वो हैं स्टीव जॉब्स। अब तो नहीं है इस दुनिया में, और बहुत पढ़े लिखे नहीं थे स्टीव जॉब्स, वो ड्रॉप आउट थे, कॉलेज छोड़ दिया था। लेकिन जब भी आप किसी भी आदमी के बारे में ये सुने कि वो ड्रॉप आउट है, तो ये मत सोचिएगा कि वो खोज भी नहीं करता था, वो रीडिंग नहीं करता था, वो एक्सप्लोर नहीं करता था। इनफैक्ट उसने ड्रॉप आउट इसलिए लिया बिकॉज उसको टाइम वेस्ट लग रहा था वहाँ जा कर के। तो जितना नॉर्मली कॉलेज में जाने वाले बच्चे पढ़ते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, उससे कहीं ज़्यादा ये लोग काम करते हैं। इनका दिमाग 24 घंटे चलता ही रहता है अपने काम के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में। तो आज के चैप्टर का नाम है वंडर्स ऑफ फ्यूचर, मतलब भविष्य में होने वाली खोजें। और यहाँ पर भी हम लोगों को कुछ ऐसा धक्का देने वाली बातचीत पता चलेगी जो हमको लगेगा बाप रे बाप, सही में, क्योंकि हम सब यहाँ पर बैठे हैं और हम सब यूज़र्स की तरह काम करते हैं, कंज्यूमर्स की तरह। कोई नया प्रोडक्ट आया तो ख़रीद लेते हैं, कोई नया ऐप आया तो हम उसको डाउनलोड करके उसको यूज़ करते हैं, Instagram को देखते हैं, स्क्रॉल करते हैं, यूट्यूब देखते हैं। बहुत कम है हम में से जो एक्चुअली क्रिएट करते हैं, क्रिएटर्स हैं, बहुत कम लोग हैं। और पता है क्यों नहीं क्रिएट करते हम लोग? क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोगों को ये लगता है सारी काम की चीज़ें तो हो चुकी डिस्कवर, मैं और क्या डिस्कवर करूं। और ये भी लगता है कि अगर कुछ डिस्कवर करना होगा तो उसके लिए मुझे बहुत जीनियस होना पड़ेगा।
तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, जीनियस नहीं, आपको होना पड़ेगा जुझारू अपने प्रॉब्लम के ऊपर, अपने क्वेश्चन के ऊपर। जैसे मैं शायद जुझारू रहा होऊंगा तभी ज़ेनुगा मेरे हाथ में आई और मुझे ये समझ में आया कि बॉस ये तो बहुत काम की चीज़ है, मुझे हेल्प हुई और फिर मैंने उसको लोगों को पढ़ाना शुरू किया। तो अगर कोई चीज़ आपको प्रॉब्लम है, जैसे मेरी प्रॉब्लम थी, मुझे ये पता भी नहीं था मेरी प्रॉब्लम है कि मेरे अंदर में फोकस नहीं था, कंसंट्रेशन नहीं था, कंसिस्टेंसी नहीं थी। क्या होती है कंसिस्टेंसी?
एक अब कर रहे हैं तो किसी चीज़ में रेगुलर हैं।
रोज़ रोज़ करते रहना। ये सब चीज़ें मुझे तब पता चली कि मेरी प्रॉब्लम थी जब ये कम होने लगी, जब कंसिस्टेंसी आई तब पता चला मेरी life में कंसिस्टेंसी नहीं थी। उसके पहले लगता था बहुत कंसिस्टेंट हूँ मैं, नहीं नहीं, मुझे लगता था अरे जब चाहूँगा तब कंसिस्टेंट हो जाऊँगा, बस चाहता नहीं हूँ मैं। खाली एक ही चीज़ में कंसिस्टेंट था, किसमें?
पिक्चर देखने में।
फिल्में देखने में, दोस्तों के साथ गप्पे मारने में, अपने मन का टेस्टी टेस्टी भोजन खाने में, वो कंसिस्टेंसी नहीं होती। तो ये सारी बातचीत आप इसीलिए सुन रहे हैं ताकि आपको ये भरोसा हो सके कि जो भी थोड़ा थोड़ा एफर्ट मैं डालूंगा वो एक बहुत वंडर्स प्रोडक्ट बना सकता है, एक बहुत कमाल की सर्विस क्रिएट कर सकता है। तो आज के चैप्टर का नाम है वंडर्स ऑफ द फ्यूचर, कि भविष्य के चमत्कारी चीज़ें। और इसमें हम सीखेंगे it always feels like we are falling behind and it's easy to discount the potential of the new technology. हम यहाँ सीखेंगे हमेशा ऐसा लगता है कि यार अब नहीं हो सकता, फॉलिंग बिहाइंड, कि पहले अगर हो कर लिया होता मैंने तो हो सकता था। जैसे मुझे लगता है कि ट्वेल्थ के बाद अगर मैंने बीटेक किया होता तब मैं कोई कंपनी बना सकता था, टेक कंपनी, अब नहीं बना सकता। ऐसा हमेशा आपको लगता है। It's easy to discount the potential of new technology. और दूसरी बात आपको लगती है कि जो भी टेक्नोलॉजी आई है, न्यू टेक्नोलॉजी, उसका पोटेंशियल क्या है, हम हमेशा उसको हल्के से लेते हैं। जैसे अभी चैट जीपीटी को हम हल्के से लेते हैं। हम लोग का जो वेबसाइट बन रहा है वो एक डॉट नेट नाम की लैंग्वेज पे है, जो पुरानी लैंग्वेज है, और उसके कोडर्स मिल भी जाते हैं। हम लोग को मिले, हमको लगेगा कि तो पुरानी चीज़ है, हल्के से ले लेते हैं हम। जो भी हमारे पास स्मार्टफोन है, कैमरा है, अभी हमारे पास Instagram है, हम यूट्यूब को यूज़ करते हैं, ट्विटर है। अभी कल ही मैंने, आज मैंने एक वीडियो डाला और कल एक डाला था Instagram पे, क्योंकि मैंने कुछ पढ़ा।
इसके पहले जब तक मैंने नहीं पढ़ा था तो, तो मुझे लगता था कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। मैंने ये पढ़ा कि लोगों को आप पढ़ाइए, लोगों को इंस्पायर करिए और लोगों को एंटरटेन करिए। तीन चीज़ें होनी चाहिए। मैं खाली पढ़ाता था पढ़ाता था पढ़ाता था। अब मुझे समझ में आया कि आपको इंस्पायर भी करना पड़ेगा। इंस्पायर कैसे करेंगे बात बात करेंगे। और फिर मैंने बाद में पढ़ा कि आपको एंटरटेन भी करना होगा, मतलब फ़न जैसी चीज़ें, मजाकिया जैसी चीज़ें करनी चाहिए। तो मैंने पिछले दो Instagram की जो रील्स बनाई है वो फ़न वाली बनाई है। एक में मैंने रजाई आसन है ना वो डाला है, उसके बारे में दो लोगों ने मुझे बोला भी, इनफैक्ट पूजा ने बताया, और यही एग्जैक्टली उसने कहा भी जिसकी बात मैंने पढ़ी। उसने कहा आप जब मजाक डालेंगे अपने Instagram पे, ट्विटर पे, तो आपको ऐसे ऐसे लोग कनेक्ट करना शुरू करेंगे जो पहले आपकी जनता नहीं थी, जो खाली पढ़ाकू जनता है, उसके अलावा आपको नई नई जनता मिलेगी। तो हम लोग हमेशा क्या करते हैं, जो न्यू टेक्नोलॉजी है उसको हल्के से लेते हैं, इसीलिए हम उसका बहुत अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाते। ये हम सीखेंगे। सीखेंगे तो क्या करेंगे उससे? अरे भैया हल्के से नहीं लेंगे, उसको बहुत सीरियस लेंगे। There is a typical path of how people respond to what eventually becomes a world-changing new technology. दुनिया को बदलने वाली जो नई टेक्नोलॉजी आती है वो कैसे शुरू होती है और कैसे आगे बढ़ती है, उसका एक रास्ता है, एक स्पेसिफिक रास्ता है। सबसे पहले लोग बोलते हैं I have never heard of it. क्या चैट जीपीटी? मैंने तो उसके बारे में सुना ही नहीं। या ईमेल या यूट्यूब, इसके बारे में तो सुना ही नहीं मैंने। सबसे पहले ये कहते हैं नई टेक्नोलॉजी के बारे में। उसके बाद कहते हैं I have heard of it but I don't understand it. फिर कहते हैं हाँ हाँ मैंने सुना तो है लेकिन मुझे समझ में नहीं आता उसका क्या काम है, क्या फ़ायदा है। ठीक। फिर बोलते हैं I understand it but I don't see how it's useful. तीसरे लेवल पे आके बोलते हैं हाँ मुझे पता है कैसे यूज़ करते हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि उसको क्या काम है, उसका उसका यूज़ क्या है यार, बहुत ज़्यादा मेरे लिए यूज़ नहीं है। उसके बाद कहते हैं I see how it could be fun for rich people but not for me. फिर हम कहते हैं हाँ हाँ काम का है लेकिन मज़े मज़े के लिए, अमीरों के लिए है, हमारे लिए नहीं है। उसके बाद कहते हैं आई यूज़ इट पर it just a toy. फिर कुछ दिन बाद कहते हैं हाँ मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ लेकिन खाली मज़े के लिए। फिर कहते हैं it's becoming more useful for me. अरे यार बड़ा काम का है यार, उसके बिना तो मेरा काम रुकता जाता है। फिर आप कहते हैं I use it all the time. क्या कहते हैं कि मैं तो उसको हमेशा यूज़ करता हूँ। फिर आप कहते हैं I could not imagine life without it. यार इसके बिना तो life चल ही नहीं सकती थी, हर किसी के पास मोबाइल होना चाहिए।
फिर आप कहते हैं seriously people live without it. आप बोलते हैं क्या लोग पुराने ज़माने में इसके बिना रहते थे? और लास्ट में कहते हैं it's too powerful and need to be regulated. आप कहते हैं ये बहुत पावरफुल है यार, दुनिया में फैल रहा है, इसको रेगुलेट करना पड़ेगा, इसको कंट्रोल करना पड़ेगा, इसके लिए नियम कानून बनाने पड़ेंगे। आप समझ पाए? शुरू में लोग हल्के से लेते हैं, फिर धीमे धीमे ये आपकी बॉडी में, life में घुसती जाती है, फिर आपको इसकी आदत पड़ जाती है। It happens over and over again. और ये चीज़ एक बार नहीं, बार बार होती है, बार बार। हर नई टेक्नोलॉजी के साथ यही होता है। It is very difficult to envision what one small invention has the potential to become one day. ये बहुत मुश्किल है हमारे लिए कल्पना करना, देख पाना भविष्य में कि एक छोटी सी इन्वेंशन भविष्य में कितनी बड़ी चीज़ हो सकती है। A common view through history is that past inventions are magnificent, but the future innovations must be limited because we have picked all the low hanging fruits. एक कॉमन व्यू ये है इतिहास में कि जो भी इनोवेशन हुआ है पास्ट में वो तो बहुत बढ़िया चीज़ें खोजी हैं हमने, लेकिन अब कुछ बचा नहीं है, क्योंकि जो भी चीज़ें खोजने वाली थी, लो हैंगिंग फ्रूट, मतलब जो पेड़ में फल लगते हैं, तो जो नीचे वाले फल थे वो सब हमने तोड़ लिए हैं, तो अब ख़त्म हो गया है। अब जो भी डिस्कवरीज हैं वो बहुत मुश्किल चीज़ें हैं, अब नहीं हो सकती, ऐसा लोग मानते हैं। 1908 में, कब? आज से 100 साल से भी पहले, वॉशिंगटन पोस्ट ने एक फुल पेज हेडलाइन लिखा था, America's thinking men forecast the wonders of future, कि अमेरिका के सोचने वाले लोग, थिंकिंग मैन, वो फोरकास्ट कर रहे हैं भविष्य के बारे में। Among the thinking men buried in the fine print was Thomas Edison. और इसमें जो थिंकिंग मैन इसके बारे में लिखा गया था वो थॉमस एडिसन के बारे में कहा गया था। Edison had already changed the world at this point. Edison ने दुनिया बदल दी। मुझे आप लोग कभी कल्पना नहीं कर सकते कि हम लोग रायपुर में जाते थे गांव में और कहीं बिजली नहीं होती थी। अंधेरा होने के बाद लोग दिया जलाते थे, डिबरी जलाते थे। डिबरी जानते हैं? जो दवाई पीने वाली बोतल आती है जिसमें कफ सिरप होती है शीशे की, उसमें एक बाती बनाई जाती थी, केरोसिन मिट्टी का तेल डाला जाता था और वो रख दिया जाता था। वही रात का उजाला था, एकदम अंधेरा गांव में,
ओ ऐसा।
समथिंग लाइक that. हाँ, ये तो देखे होंगे, इनके यहाँ तो यूज़ हुआ होगा।
हाँ।
तो उस चीज़ को रिप्लेस कर दिया था थॉमस एडिसन ने।
Thomas Edison was Steve Jobs of his time. Thomas Edison अपने ज़माने का स्टीव जॉब्स माना जाता था, मतलब कह सकते हैं आप। The Post editors asked, is the age of invention passing? जिन लोगों ने ये अखबार में लिखा था आर्टिकल, उन्होंने पूछा उनसे, आपको क्या लगता है जो कुछ भी खोजबीन की गई है, इन्वेंशन किया गया है, वो तो अब टाइम ख़त्म हो गया ना, आपने जो बड़ी बड़ी खोज कर दी है अब तो हो चुका सब। Edison answered, passing? He repeated in apparent astonishment that such a question should be asked, why? It hasn't started yet. उसने कहा, अरे क्या बात कर रहे हो, पासिंग मतलब खत्म हो गया, क्या बात कर रहे हो, अभी तो शुरू नहीं हुआ इन्वेंशन होना। That ought to answer your question, do you want anything else? तो उसमें आपको पूछना होगा कि आप क्या चाहते हैं नई नई खोजें। You believe then that the next 50 years will see as a great mechanical and scientific development as the past 50 half century. तो जो आदमी लिख रहा था उसने एडिसन से पूछा, आपका क्या मतलब है, जैसे पिछले 50 सालों में ढेर सारी खोजें हुई हैं, ऐसी अगले 50 सालों में भी खोजें होंगी। ग्रेटर, मच ग्रेटर। एडिसन ने कहा, अरे उससे कहीं ज़्यादा खोजें होने वाली हैं। उसने कहा ठीक है, आप ये बताइए कहाँ कहाँ पर खोजें होंगी, किस लाइन में? तो थॉमस ने कहा, एडिसन ने, अलॉन्ग ऑल लाइंस, हर तरफ खोजने होने, खोजें होने वाली हैं। This wasn't blind optimism. Edison understood the process of scientific discovery. और ये केवल ब्लाइंड ऑप्टिमिज्म नहीं था कि एक जैसे माँ बाप बोल देते हैं लड़का फेल भी हो रहा है तो बोले अरे नहीं यार तुम कर सकते हो, कर सकते हो, ऐसा नहीं था। वो जानता था कि साइंटिफिक डिस्कवरीज कैसे काम करती हैं, उसका प्रोसेस क्या है। Big innovations don't come at once, बड़ी बड़ी खोजें तुरंत नहीं आ जाती, but rather are built up slowly when several small innovations are combined over time. बड़ी बड़ी खोजें तब होती हैं जब ढेर सारी छोटी छोटी इनोवेशंस होती हैं और वो कंबाइंड हो जाती हैं कुछ समय में। Edison wasn't a grand planner. Thomas Edison कोई बहुत बड़ा प्लानर नहीं था। He was a prolific tinkerer. वो एक बहुत ही अच्छा टिंकरर था। अब यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूँगा, टिंकरर क्या होता है?
जो सोचते रहते नहीं सोचते नहीं टिंकरर वो होता है जो छोटी छोटी नई नई चीज़ें ट्राई करते रहते हैं।
सोचते रहते हो तो थिंकरर होगा। वेरी गुड। छोटी छोटी चीज़ें ट्राई करता रहता है और जो ट्राई किया है उसको चेंज करता रहता है। जैसे खाने में आप अलग अलग रेसिपी ट्राई करते हो, तो ये भी यही था, वो चीज़ों को कंबाइन करता रहता था। ये उसको समझ में नहीं आता था कि क्या होगा, बट ऐसे ही एक्सपेरिमेंट करता रहता था। Confident that little discoveries along the way would be combined and leveraged into more meaningful invention. उसको ये लगता था कि जो छोटी छोटी इन्वेंशंस हैं, खोजें हैं, अगर उनको हम जोड़ते रहेंगे, तोड़ते रहेंगे, तो उससे हम लोग कोई मीनिंगफुल इनोवेशन इन्वेंशन कर पाएंगे, कोई नई चीज़ बड़ी खोज पाएंगे। आज हम आपका एक बहुत बड़ा इल्यूजन तोड़ेंगे। आज के बाद अगर आपके सामने कोई कहता है ना कि थॉमस एल्वा एडिसन ने बल्ब की खोज की थी, तो वो नहीं की थी। सुनिए, एडिसन ने एग्जाम्पल के लिए पहला लाइट बल्ब इन्वेंट नहीं किया था, उसने खाली उस चीज़ को इम्प्रूव किया था जो दूसरों ने बनाया था उसको।
नहीं चलाया था।
एडिसन से भी 75 साल पहले 1802 में हम्फ्री डेवी नाम का इन्वेंटर था जिसने एक इलेक्ट्रिक लाइट बनाया था जिसका नाम रखा था आर्क लैंप।
अच्छा।
चारकोल रॉड्स को यूज़ किया था उसमें फिलामेंट की तरह उसको जलाने के लिए।
लालटेन।
नहीं, arc lamp. It work like Edison's light bulb. वो काम वैसे ही करता था जैसे एडिसन का bulb, but it was impractically bright, लेकिन वो बहुत ज़्यादा चमकता था और जब आप उसको जलाते थे तो कुछ मिनट या कुछ सेकंड में ही जल के ख़त्म हो जाता था, इसलिए उसका कोई यूज़ नहीं होता। तो एडिसन ने दो चीज़ें की, उसको उठाया, उसके ब्राइटनेस को कम किया, उसके उजाले को कम किया और उसके अंदर में लॉन्गिविटी बढ़ा दी, मतलब
ज़्यादा देर तक।
उसकी उम्र बढ़ा दी। That was an enormous breakthrough, और ये एक बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू थी, बहुत बड़ी खोज थी। But it was built on the back of dozens of previous breakthroughs. लेकिन ये नई खोज नहीं थी, ये पहले की खोज के ऊपर की गई थी, उनका सहारा लिया गया था। None of which seemed meaningful in their own right. और उसमें से कोई भी पुरानी खोज किसी काम की नहीं लगती थी अकेले, लेकिन जब उन सबको धीमे धीमे इसने यूज़ किया, किसने?
तो डिसरप्टिव इन्वेंशन कह सकते हैं।
एडिसन ने। नहीं, डिसरप्टिव इन्वेंशन जब आप कहते हैं तो ऐसा लगता है कि दुनिया को डिसरप्ट करने वाली, वो आपको पता थोड़ी होता है। हाँ, एक बार वो आता है,
नहीं, एक चीज़ जो हमने पढ़ी थी कि पुराने किसी आइडिया को डिसरप्ट करके नया आइडिया जो बनता है।
नहीं, आइडिया को डिसरप्ट नहीं किया, आइडिया को यूज़ किया। यहाँ पर एक पुराने एक इन्वेंशन को लिया, वो एक तरह से जैसे बच्चों को खिलौने अच्छे लगते हैं, खोल खोल के वो देखते रहते हैं और कुछ कुछ इधर उधर जोड़ते रहते हैं, तो एक खेल, खे, एक खेलने वाला था, इन्वेंशंस के साथ खेलने वाला। जब आप ये कहते हैं कि डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी, तो आप मार्केट के बारे में बोल रहे हैं जहां पर एक पुरानी टेक्नोलॉजी को आपकी नई टेक्नोलॉजी ने पूरी तरह से ख़त्म कर दिया, डिसरप्ट कर दिया। वो एक रिजल्ट है आपकी खोज का, बट वो आप सोच कर नहीं करते हैं। अगर आप सोच के करते हैं तो बहुत बार होता नहीं है। अब नहीं, अगर कोई आदमी सोचे कि नहीं ना, मैं तो पूरी दुनिया में से बल्ब ख़त्म कर दूंगा, तो आप पहले पूछेंगे ना आखिर मैं किस चीज़ से एक बल्ब को ख़त्म करूंगा, क्या चीज़ रिप्लेस करेगी बल्ब को।
करेक्ट। हम्म।
हाँ, अगर आपको मज़ा आता है लाइट्स के साथ खेलने में, उसके साथ एक्सपेरिमेंट करने में, तो क्या पता आप ऐसी कोई खोज कर लें कि आपकी पुरानी चीज़ें ख़त्म हो जाए। जैसे पिछले दस सालों में, पंद्रह दस सालों में मैंने देखा है, ये जो चाइनीज़ क्या आते हैं, जो पतली पतली पत्ती आती है जो चमकती जलती रहती है, जो ऊपर हमने मंदिर में लगा रखा है, एलईडी लाइट, ये पहले नहीं थी।
LED light. हम्म।
पहले हम लोग के यहाँ पर जब हम दिवाली पे लाइट लगाते हैं, वो अब वैसी लाइटें आती हैं। पहले ही लाइट नहीं होती थी, पहले छोटे छोटे बल्ब वाली लाइट होती थी और बल्ब फ्यूज हो जाती तो हम फिर नई बल्ब लगाते थे। तो इसको आप ये मत कहिए कि डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी है। हाँ, डिसरप्ट होती हैं बाय एज अ बाई प्रोडक्ट। इसीलिए एडिसन बहुत ऑप्टिमिस्टिक था, आशावादी था खोजों के लिए कि होंगी। किसी ने कोई चीज़ खोज की और फिर अचानक से ढेर सारे लोग बोलते हैं अरे यार उसको यूज़ करके हम लोग कुछ और बनाते हैं। ये मैं करता हूँ अपनी बुक्स के साथ में, अपनी नॉलेज के साथ में। मैं एक साइकोलॉजी की बुक का इस्तेमाल करता हूँ स्पिरिचुअल कोर्स में, थिंकिंग फास्ट एंड स्लो का यूज़ करता हूँ मेडिटेशन के कोर्स में, या मैं एक मनी की बुक का इस्तेमाल करता हूँ decision making में, BDM में। हम्म। उसके बाद उसने कुछ एग्जाम्पल्स दिया, उसको आप सुनेंगे ना तो आपको लगेगा अरे बाप रे बाप, हम लोगों को छोटी छोटी चीज़ों को हल्के में नहीं लेना चाहिए। हमको एज क्रिएटर काम करना चाहिए, ना कि ओनली एज कंज्यूमर।